अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, Tahir Nazir आपके साथ हाजिर है। टेंथ मैथमेटिक्स में हम चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट कर रहे हैं, Introduction to Trignometry। बड़ा ही अहम और इंटरेस्टिंग टॉपिक होने जा रहा है ये। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमने Trignometry का मीनिंग पता होना चाहिए। Trignometry बना है थ्री वर्ड से, ट्राई थ्री मीनिंग है, गोनी मीनिंग है हमारे पास, ये हमारे पास एंगल से, और मिट्री मीनिंग है मेजरमेंट्स। तो क्या इसमें मेजर करना है? मेजरमेंट ऑफ ट्राइंगल्स। तो इसमें जो फर्स्ट हमारे पास चीज़ हमें पता होनी चाहिए स्टूडेंट, वो हमें क्या होनी चाहिए? एंगल। तो एंगल को हम डिफाइन करने जा रहे हैं सर फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स। तो एंगल हमने पढ़ना है। उसमें देखें कि हम कहते हैं कि हमारे पास ये टू नॉन कोलिनियर रेज हैं। जब इसकी हम बात करते हैं नॉन कोलिनियर रेज की स्टूडेंट्स, ठीक है जी, हमने नॉन कोलिनियर रेज यानी कि दो रेज पैरेलल नहीं है, ठीक है जी, तो इनके दरमियान जो वैल्यू बनेगी उसको हम क्या कहते हैं जी, वो हमारे पास एंगल है। तो इसको प्रिसाइजली हम देखते हैं, कहते हैं जी union of two non collinear rays with some common point. ये वाला जो कॉमन पॉइंट बन रहा है, यहाँ पे दो रेज जो मिल रही हैं, तो यहाँ पे जो एंगल बन रहा है उसको क्या कहेंगे हम, वैल्यू जो बन रही है उसको क्या कहेंगे, एंगल। और ये जो कॉमन पॉइंट स्टूडेंट बन रहा है हमारे पास, जो कॉमन पॉइंट यहाँ पे हम ले रहे हैं उसको हम क्या कहते हैं, इसको वर्टेक्स। ठीक है जी, क्या कहते हैं उसको स्टूडेंट, इसको वर्टेक्स हम कहते हैं। और टू रेज जो कहते हैं इसको हम क्या कहते हैं, इसको arms of the couples, sorry arm of the angle हम कहते हैं इसको। अब इसके बाद जो हमें वैल्यूज पता होनी चाहिए स्टूडेंट्स, वो हमारे पास है what is an initial and terminal side of the angle. अच्छा, what is initial side and terminal side. अभी हम इसमें से बात कर रहे थे कि इनिशियल साइड कौन सी होगी, ये जो फर्स्ट लाइन है along the x axis, first line along the x axis, ठीक है जी, when we angle original position of the ray is called the, जो ये ओरिजिनल पोजीशन है इसको हम क्या कहेंगे, इनिशियल साइड। और ये वाली जो फाइनल साइड है इसको हम क्या कहते हैं, टर्मिनल साइड। ठीक है जी, is called the terminal side. अब, अब हमारे पास ये है, ठीक है जी, इसको हम क्या कहते हैं, टर्मिनल और इसको हम कहते हैं इनिशियल साइड। अब एंगल पॉजिटिव कब होता है? जब क्लॉक जैसे हमारा मूव कर रहा है उसके अगर तो वो होगा जैसे क्लॉक मूव कर रहा है ऐसे मूव कर रहा है उसी पैटर्न से, जिसको हम कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, सॉरी, जब जैसे क्लॉक मूव कर रहा है उसकी सुइयाँ मूव कर रही हैं क्लॉक की, ऐसे मूव करेगा लेट्स सपोज इस तरह से इस डायरेक्शन में, तो इसमें थीटा एंगल क्या लेंगे, नेगेटिव, इसको हम क्या कहते हैं, क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज क्या लेंगे इसका एंगल को, नेगेटिव। और जैसे क्लॉक के अपोजिट मूव कर रहे हैं तो उसको हम दो टर्म्स यूज़ करते हैं, काउंटर क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। कौन सा है जी उसको, काउंटर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज भी हम पढ़ लेते हैं समटाइम्स उसको। तो ये क्या होगा, एंगल क्या होगा, पॉजिटिव होगा। फिर स्टूडेंट हमें डिग्री का पता होना चाहिए इस पर। डिग्री क्या होगा कि जब हम एक सर्कल ले रहे हैं उसको कितने आर्ट्स यानी कि पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, कितने 360 इक्वल पार्ट्स में। हर पार्ट का जो सेंटर के साथ एंगल बनेगा वो क्या कहलाएगा, 1 डिग्री। तो देखते हैं स्टूडेंट्स, बात करें सरकमफ्रेंस की, सर्कल की कितने पार्ट्स में डिवाइड करें, 360 इक्वल पार्ट्स, यानी कि जब मैंने पार्ट्स ले रहा हूँ ऐसे छोटे छोटे पार्ट्स कितने लूँगा, 360। तो then angle subtended at the center of a circle by an arc is called 1 degree. Notation इसकी यह होगी कि हर पार्ट का जो सेंटर के साथ ऐसे एंगल बनेगा, कितने पार्ट्स होने चाहिए ऐसे स्टूडेंट्स, 360, उनका सेंटर के साथ जो एंगल बनेगा वो क्या कहलाएगा, 1 डिग्री कहलाएगा। अब है जी हमारे पास मिनट्स। मिनट्स क्या होगा, एक डिग्री को 60 पार्ट्स में फर्दर डिवाइड कर लेंगे, यानी एक डिग्री को फिर 60 मिनट्स में 60 पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, तो हर पार्ट क्या कहलाएगा, 1 degree. The 60 part of 1 degree is called 1 minute. इसको रिटर्न क्या कैसे करते हैं, उस पर नंबर लिख के ऊपर बार लगाते हैं। फिर फर्दर है जी हमारे पास second 60 part of the 1 minute, यानी कि फिर मिनट्स को हमने क्या करेंगे, 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। फिर हर पार्ट जो होगा वो क्या कहलाएगा, 1 सेकंड कहलाएगा। उसके ऊपर सेकंड के ऊपर कितने बार लगाते हैं, 2, और मिनट्स के ऊपर कितने बार लगाते हैं, 1। फिर है जी हमारे पास sexagesimal system, the very important one, sexagesimal system. क्या कहेंगे इसको, हमारे पास ऐसा सिस्टम है जिसकी बेस क्या है, 60।
उसमें जो एंगल मेजर करते हैं वो किसमें मेजर करते हैं हम? डिग्री में, मिनट्स में और सेकंड्स में। बहुत बार एग्जाम में आ चुकी है ये बोर्ड के एग्जाम में definition. It is a numerical system with 60 as its base. Sexagesimal system measurement angle is a system in which measured angle in degree, minutes और सेकंड। इसमें किस किस में मेजर करेंगे एंगल्स को? डिग्री में, मिनट्स में और सेकंड में। इसके साथ ही स्टूडेंट्स हम स्टार्ट कर रहे हैं फिर फर्स्ट एक्सरसाइज। ये तो थ्योरी हमने देखी है जो यूज़ होनी थी अभी तक फर्स्ट क्वेश्चंस में। अब एक्सरसाइज हम स्टार्ट कर रहे हैं। एक्सरसाइज हमारे पास है 7.1। क्वेश्चन नंबर 1 है कि लोकेट करें एंगल्स 30 डिग्री। अब स्टूडेंट जो 30 डिग्री होगा, जब हम इसको वैल्यूज़ लेंगे तो इसका मीनिंग यही होगा कि हमने यहाँ पे तो क्या होगा 45 बनता है, यहाँ पे 90, ठीक है, इधर 0, इधर 180 और इधर हमारे पास क्या बनता है स्टूडेंट्स 270। जब हम बात करें 30 डिग्री की, इसका मतलब क्या होगा, इसका हाफ से थोड़ा सा नीचे, तो ये 30 एंगल बना देंगे। ये साइड इसकी इनिशियल है और ये कौन से वाली साइड है हमारे पास, टर्मिनल साइड है। तो लेस देन 45 जो होगा वो एंगल शो कर देंगे हम, क्या करेंगे 30। तो एग्जाम में जस्ट आपने इसको सिंपल सा ही बनाना है, बनाना स्केल से है, तो ये शो कर देंगे। सर लिखना लाजमी है कि कितनी वैल्यू आ रही है 30, और एरो भी लगाएं उसके ऊपर, और लिखना भी चाहिए कि ये इनिशियल साइड है और, और ये टर्मिनल स्टूडेंट साइड है। जब एंगल बात कर रहा है 22.5 की स्टूडेंट्स, तो इसका 22 वन एंड हाफ, इसका मीनिंग हो क्या होगा 22.5 बन रहे हैं। तो ये भी वही है कि 30 से थोड़ी सी वैल्यू कम लेंगे तो हम इसको मेंशन कर देंगे। जब हम बात करें थर्ड पार्ट में 135 की स्टूडेंट्स, वर्ड्स जब 135 की बात कर रहे हैं तो इसका मीनिंग है यहाँ पे हमारे पास 90 है और यहाँ पे क्या है 180। तीन दोनों का जो स्टूडेंट्स हाफ बनेगा वो हमें पता है कि क्या बनेगा इधर, तो वो 45 बनेगा। 90 प्लस 45 क्या आ जाएंगे हमारे पास स्टूडेंट्स 135। तो इसकी हमने ये एग्जैक्ट लोकेशन इसकी ये वाली फिगर बनेगी। फिर ऐसे इसको कोशिश करें वैसे प्रोटेक्टर से ड्रा करें, आपकी होना भी ये प्रोटेक्टर से ही चाहिए। फिर है हमारे पास 225, तो हमने कहा था कि इधर वैल्यूज़ हमारे पास आ रही है 0, स्टैंडर्ड इधर 180, 90 और इधर 180 और इधर क्या होती है 270। तो ये 45 जो बन रहा है इसका मतलब 180 और 270 के बिटवीन लेनी है, लेकिन लेना हमने स्टैंडर्ड ओरिजिन से लेना है, इनिशियल लाइन। तो ये कितना एंगल बनेगा हमारे पास 225 बनेगा स्टूडेंट्स। इसी तरह से स्टूडेंट्स हमने नेक्स्ट जो वैल्यू देखनी थी इसमें वो हमारे पास है माइनस सिक्सटी। अब जब माइनस सिक्सटी की बात हो रही है तो फ़ौरन माइंड में आना चाहिए कि एंगल हमने मेजर कैसे करना है। हमने कहा था कि जब हम लेंगे इस तरह से वैल्यूज़, तो हम जब क्लॉकवाइज वैल्यू लेंगे तो फिर हम एंगल कौन सा लेंगे, नेगेटिव का लेंगे। अब कितनी वैल्यूज़ है, इसका मतलब है कि ये हमारे पास वैल्यू तो है, लेकिन क्या है ये हमारे पास 60 है, तो यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज वैल्यू लेंगे स्टूडेंट्स की और वहाँ पे एंगल मेंशन कर देंगे। नेक्स्ट जो नंबर आ रहा है हमारे पास क्या आ रहा है, 120। तो इसका मीनिंग क्या बन रहा है हमारे पास, यहाँ पे होगा 0, यहाँ पे माइनस नाइन्टी और वन एटी। पॉजिटिव होता हम इधर को जाना था, अब नेगेटिव है इसलिए इधर से जा रहे हैं, तो 90 और 180 के दरमियान हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, 120 आ गई। नेक्स्ट जो एंगल आ रहा है हमारे पास, वो हमारे पास स्टूडेंट्स कितना आ रहा है हमारे पास 150। तो सिमिलर 150 भी हम ऐसे ही बनाएंगे, 0, 90 और 180 के बिटवीन। जब 225 है नेगेटिव का, तो इसमें भी स्टूडेंट्स हमने क्या करना है, इसमें, इसमें भी जब वैल्यूज़ हम लेंगे तो इसका मतलब यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ गई 90 के माइनस नाइन्टी, इधर आके फिर 180 हो गए, और इधर आके स्टूडेंट्स हमारे पास कितने बनेंगे 270, जब उसमें वैल्यूज़ हम ऐड कर लेंगे। तो इसका मीनिंग यही बना, यहाँ पे ओरिजिन है और एग्जैक्ट फिगर हम देखें तो हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगी, 0, 90, 180 और ये 225। अगर नेगेटिव होगा तो हम एंटी क्लॉकवाइज आएंगे। अब स्टूडेंट्स हमारे पास वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और बड़ी बार एग्जाम में आ चुके हैं ये क्वेश्चंस। सेक्साडेसिमल सिस्टम है, यानी कि डिग्री, मिनट और सेकंड में गिवन है क्वेश्चन। हम किस किस में गिवन है, डिग्री में और मिनट्स में। हमने इसको किस में लेके आना है, हमने इसको डेसिमल फॉर्म में हमने इसको लेके आना है स्टूडेंट्स को। तो डेसिमल फॉर्म में, पॉइंट्स की फॉर्म में लेके आना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अब क्या करेंगे, इसको डिग्री को हमने सेपरेट कर लिया, प्लस लगा लिया, और मिनट्स को हमने क्या कर लिया, सेपरेट। अब हमें ये भी पता है कि जब हमारे पास 1 डिग्री होता है स्टूडेंट्स तो कितने मिनट्स होते हैं, 60। और अगर मैं इधर ये 60 डिवाइड कर दिए, 1 मिनट रह जाएगा, 60 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर क्या हो जाएगा, डिवाइड। ये डेफिनेशन बन गई हमारे पास एक मिनट की। ये क्या होगी, 60 पार्ट जो एक मिनट का होगा वो, सॉरी 60 पार्ट जो एक डिग्री का होगा वो क्या बन रहा है हमारे पास स्टूडेंट्स, 1 मिनट बन रहा है। तो डेट्स वाई हमने इसको डिवाइड किस पे करना है स्टूडेंट्स, अब तो गेस करें किस पे डिवाइड करना होगा हमने इसको। डिग्री को हमने पहले क्या बनाना है, मिनट्स, तो कितने पे डिवाइड करेंगे, 60 पे। ये बहुत कॉमन मिस्टेक करते हैं कि इसको स्टूडेंट्स ऊपर इसके डिग्री का साइन नहीं लगाते। तो ज़ीरो ज़ीरो से कैंसिल हो गया स्टूडेंट्स इस तरह से। थ्री बाई सिक्स है तो हमारे पास क्या आ गया, वन ओवर टू और साथ क्या आ गया इस पर मिनट्स आ गए। इसी तरह से स्टूडेंट्स हम देखेंगे इसको 45 है, वन ओवर टू को क्या लिख सकते हैं इसको, पॉइंट फाइव और साथ उसके ऊपर डिग्री। तो अब इन दोनों को हम कंबाइन करके लिख सकते हैं 45.5 और साथ क्या लिख देंगे, डिग्री में हमारे पास आंसर आ जाएगा। इसी तरह से स्टूडेंट हम इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। इस बार डबल वैल्यूज़ दी हुई हैं कि पहले फर्स्ट वैल्यू हमारे पास मिनट्स में है, फिर सेकंड में और फिर मिनट्स में, डिग्री मिनट्स और सेकंड में है। अब हमने जब इनको हमने देखना है तो फर्स्ट वैल्यू हम क्या लेंगे इसमें, 60 डिग्री को सेपरेट कर लिया, फिर आ रहा है 30 मिनट्स, तो मिनट्स हमने सेपरेट कर लिए और मैंने सेकंड्स सेपरेट। तो स्टूडेंट्स अभी हमने इससे लास्ट क्वेश्चन में देखा है कि हमारे पास जब 30 मिनट्स होंगे तो हमने इसको लेके जाना है डिग्री में, तो कितने पे हम इसको डिवाइड करेंगे स्टूडेंट्स, हम इसको 60 पे। अब जब आ रहा है हमारे पास 30 सेकेंड्स, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब 30 को हमने पहले किस में लेके जाएंगे, मिनट्स में, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 60 से। अब फिर इसको हमने क्या करना है स्टूडेंट्स, ये तो हम लेके गए थे इसको किस फॉर्म में लेके गए हैं, मिनट्स सेकंड्स को किस पे लेके गए हैं अभी, मिनट्स में। अब मिनट्स को फिर लेके जाना है हमने डिग्रीज में, तो किससे दोबारा मल्टीप्लाई करना हमने, हमने एक और 60 से स्टूडेंट्स, एक और हमारे पास आएगा। अब ये तो आ गया 60, ये तो अभी हमने पढ़ा है, वन वन कैंसिल, ये क्या आ जाएगा हमारे पास वन बाई टू। इसी तरह से ये ज़ीरो ज़ीरो हमारे पास क्या हो जाएंगे स्टूडेंट्स, कैंसिल होंगे, और क्या आएगा हमारे पास ये थ्री टू द सिक्स। कितनी वैल्यू आ गई, one over sixty into two, तो क्या आएगा वन ओवर ट्वेंटी। अब इसमें से हमारे पास ये 60 आ रहा है स्टूडेंट्स मिनट्स में, और इस तरह वन बाई टू क्या होता है हमारे पास point five. One over twenty को जब हम कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या आएगा zero zero point zero zero और एट। तो एलसीएम लेना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा, डिग्री का साथ लाजमी निकालें। सारी वैल्यूज़ आ गई। पहले हमने क्या लिखेंगे 60, फिर पॉइंट फाइव, फिर 5 के बाद देखें ये ज़ीरो ऐड करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन इसके बाद क्या आ रहा है एक ज़ीरो आ रहा है और साथ क्या आ रहा है फिर 8, और ये आंसर किस में आ गया डेसिमल में आ गया, सारी वैल्यूज़ डिग्री में आ गई।
इसी क्वेश्चन का लास्ट पार्ट है कि अब जो है 125 डिग्री है, तो हमने पहले क्या करना है उसको, फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट हमने क्या करेंगे, इसको पहले तो डिग्री में इक्वल में राइट करेंगे, इक्वल लगा दिया। फिर हमने करना है कि 125 को डिग्री को सेपरेट लिखा, फिर 20 मिनट्स और इसी तरह से 50 सेकेंड्स हमने राइट कर दिया। अब बात वही कि पहले तो हमने डिग्री राइट किया, फिर 22 मिनट्स हैं तो हमने इसको किस में चेंज करना है, डिग्री में 60 पे डिवाइड करेंगे, साइन लाजमी लाना है। फिर 50 सेकेंड्स हैं उसको पहले क्या लेके आएंगे, मिनट्स में, मिनट्स को फिर किस में लेके जाना है, सेकंड में। तो इसी दो बार 60 से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ा, तब डिग्री का साइन लगाना है। इसी तरह से 125 जब स्टूडेंट 22 और 60 को हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 0.3 और 67। इसी तरह से जब इनको सॉल्व करेंगे तो 0 0 से कैंसिल होगा, 5 12 आएगा। तो अभी हमने इसे सॉल्व करके देखा था कि क्या आया था, 0.0139 और डिग्री। तो क्योंकि सारी आंसर्स आ चुके हैं इस पर फर्स्ट पे डिग्री भी आना चाहिए था। One one twenty five degree point three six. अच्छा, अब इसमें से जो हमारे पास वैल्यूज़ आ रही है, अब थ्री सिक्स को जब इन दोनों वैल्यूज़ को हमने ऐड करना है तो ऐड करके भी तो आंसर स्टूडेंट सही बनना चाहिए हमारे पास। तो वो आप कोशिश करेंगे कैलकुलेटर से ही करें इसको, अगर आपको कैलकुलेशन में प्रॉब्लम आ रहा है। 125 तो क्या बनेगा, थ्री एट और ज़ीरो एट। अब ये जो था इधर डिग्री का साइन लगाएंगे और इधर हम स्टूडेंट्स क्या करेंगे, इसको रेज कर देंगे। अगर हम इसको देखेंगे भी तो कैसे हमने ऐड किया है, इसको हमें लिख लेना चाहिए 125 डिग्री और उसके बाद क्या था जी स्टूडेंट्स, point three six seven minutes और नेक्स्ट वैल्यू में क्या आ रहा है, ज़ीरो पॉइंट स्टूडेंट्स और क्या आ रहा है, वन थ्री और नाइन। इस तरह से आप इसको अब ये प्लस करेंगे। तो थैंक यू। इसमें से आप इसकी प्रैक्टिस करें और स्टूडेंट्स इसमें कमेंट्स लाजमी दें कि हम इसमें कैसे इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं और अपने बाकी फ्रेंड से भी इसको सब्सक्राइब करवाएं।